पूरे मामले में सवाल कई खड़े हो रही है सवाल ये कि आखिर पड़े लिखे लोग ऐसी मानसिक्ता के शिकार कैसे हो सकते हैं सवाल ये कि आखिर रेब जैसे जगन्य अपरात को अंजाम देने से पहले इन लोगों की मानसिक्ता क्या होती होगी रिपोर्ट देखे इसकी धारा क्यों नहीं लगाई गई ये सवाल भी उतना ही दर्द दे रहा है जितनी ए घटना फिलाल जांक चल रही है लेकिन एक सवाल जिसका जवाब जानना बहुत जरूरी है वो ये कि आकर क्यों लोग हैवान होने पर आमादा है वो ऐसी कौन-कौन सी वज़ें हैं जिनोंने एक सामानने से दिखने वाले इंसान को हैवान बना दिया इंटरनेट की बढ़ती उपयोगिता के दुश्पईणाम भी रेप के बढ़ते मामलों में देखे जा सकते हैं महिलाओं के दैनी सिती महिलाओं के दैनी सिती उनके प्रती हो रही यौन हिंसा का सबसे बड़ा कारण है महिला पुलिस की कमी के कारण शर्म के कारण महिलाएं अपने साथ हो रहे अत्याचार की शिकायत नहीं कर पाती नेताओं, पुलिस वालों और अधिकारियों ने महिलाओं के उत्तेजक कपड़ों को उनके प्रती हो रहे हिंसा के लिए जिम्मेदाट है राया घरेलू हिंसा को दबाना भी रेप की बड़ती घटनाओं की एक बड़ी बज़े है महिला और बाल कल्याण विभाग के रिपोर्ट के मताबिक समाज में महिलाओं के लिए सुरक्षा इंतजामों की कमी है रेप या यौन हिंसा जैसे अपराधों में महिलाओं को बदनाम होने का डर होता है किसी महिला के साथ रेप या गेंगरेप होता है तो परिवार या समाज उस पर आरोपी से समझोता कर लेने कर दबाव बनाने लगते हैं लेट लतीफ कानून विवस्था के कारण नियाय मिलने इसमें देरी होना रेप जैसी वारदातों को बढ़ावा देता है कारण जो भी है लेकिन इतना तो है कि नैतिक सिक्षा का अभाव हमारे समाज में एक ऐसा जहर घोल रहा है जिसमें इस तरह की वारदाते आम होती जा रही है जो एक बड़ी सामाजिक चिंता का विशा है जिसमें सुधार के शुरुवात घर से ही होगी तभी परणाम बहतर होंगे इस मामले ने सभी को हिरान और परेशान कर दिया जिसने भी सुना वही से सुनकर विचलित सा हो गया आखर क्यों और कैसे पनप रही है ये विकरत मान सिक्ता जो इनसान को जानवर बना रही है समाजिक और मरो विज्ञानिक दृष्टिकोंट से समझने की कोशिश करते हैं बातपत में एक नविबाहिता की पहली रात जानलेवा बन गई सुहागरात में उसके पती ने जो कुरूरता दिखाई उससे मानपता भी तार तार हो गई इस घटना को सोचने भर से ही रॉंक्टे खड़े हो जाते हैं इस विकरत मान सिक्ता की पीछे का मनु विज्ञानिक सच क्या है? सुनिये ऐसे मामले बहुत समय से होते हैं तभी हमारी किताबों के अंदर लिखा हुआ है WHO इनको पैराफिलियस की संग्या देती है कि विकरत मान सिक्ता की संग्या देती है पर इसकी एपिडेमिक की पहुँच कितनी है ये बतापना बड़ा मुश्किल है है तो अच्छे बले पर अक्सर डर के कारण समाजिक प्रेशर के कारण ये चीज़े सामने नहीं आपाती है अगर आप देखें कि पोस्को एक्ट भी बनाया क्योंकि कहीं न कहीं चाइल्ड अब्यूज होता है अब चाइल्ड अब्यूज के मामले बहुत कॉमन हैं वो अक्सर जान पेचान वाले लोग करते हैं तो माबाब शरम के कारण बाहर नहीं निकलते या बच्चा डर के कारण नहीं निकलता वो डरा सहमा रहता है या कई बर ये डर होता है कि लौग की तरव से इनेक्शन होगा कई बर ऐसा भी डर हमने लोगों के अंदर देखा है ये घटना हैरान इसले भी करती है क्योंकि आरोपी कोई मानसिक रोगी नहीं बलकि एक पड़ा लिखा पेशिवर शिक्षक है यानि विक्रत प्रवर्ती एक जटके में आपको इनसान से जानवर बना देती है वोस्ट प्रवली वो कही न कहीं इंफ्लूएंस्ड है इन पॉन सैट से और उसे लग रहा है कि ऐसी चीज़ करने में ज़्यादा मज़ा आएगा कुछ अलग से करूँगा तो ज़्यादा मज़ा आएगा एक तो वो सीकर आफ प्लैजर हो गया इस तरीके से और उसकी मानसिक स्तिती ठीक नहीं है दूसरे तरीके से भी कि अगर ना कह दिया तो वो कॉमन एड़्यस्मेंट तो आना शुरू हो नहीं मेरे को करना इसी तरीके से अगर नहीं करेगी तो मैं तरी जान भी ले लूँगा तो ये बिल्कुल एक्स्ट्रीम की मानसिक्ता दिखाई देती है कि जो की एक बिमारी है और सर जो पीडिता है जो इस दौर से गुजरी है जिसने ये दर्द छेला है उसकी क्या स्थिति आप किस तरह से देख रहे है ये तो सुभाविक है कि जिसने इतना दर्द छेला है तो उसकी मानसिक्तिती बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी वो बहुत भयावा है डरी होई होगी कितने सपने देखते हैं हम शादी के बाद कि हमारे साथ ही ये होगा वो होगा और पहली ही रात पे इतना दर्द नाक वाक्या हो जाए तो वो बहुत ही डरी सहमी होगी आधुनिक्ता के चोले में पनप रहा विकरत मानसिक्ता का मैल इखटा कर रही है मनोफे ज्यानिकों की माने तो संसकार को धुमिल कर रही है आधुनिक्ता टीवी और इंटरनेट पर परोसी जा रही अच्टीलता इसकी मुख्य बचा है अन्नेटरल सेक्स में बहुत कॉमन है ये कॉमन पहले भी था और अब और बढ़ता जा रहा है जैसे कि जैसे पॉन की जो हमारी पॉन इंडस्ट्री है उसकी फकट समाज के उपर बढ़ती जा रही है हम असानी से पॉन डाउनलोड कर लेते हैं पढ़ लेते हैं वाटसर पे फैल जाता है तो उसके अंदर जब ऐसी चीज़े दिखाई जाती है तो वो एक एडवेंचर का नियम ले लेती है कि कुछ लोगों के अंदर कि कुछ तो अलग से हो कुछ तो अलग से हो तो इस तरह से ये विक्रिती कई बढ़ डेवलप हो जाती है इस तरह के मामले अकसर अन्नोटिस ड़ा जाते हैं क्योंकि इसके साथ पुलिस एक्षन रिक्वाइड होता है तो हमारे पास ऐसे कोई बहुत ज़्यादा आंकड़े आ नहीं पाते हैं जहां अननेचरल हुआ या तो वो दब जाएगा या पुलिस के पास आएगा सैकेटरिस के पास बहुत लेट या अकसर नहीं पहुँचता कई बर वो जब इनसान घर में ही रह जाता है जैसे आप कहा रहे हैं कि वो लड़की उसी घर में ही रह नहीं क्योंकि उसको देखते ही अत्याचार वाली फीलिंग दुबार से आएगी तो कई बर जब वो मामला घर में ही रह जाता है तो वो चीज बारी-बारी रिपीट होती है दिमाग के अंदर जिसके करन्ट स्ट्रेस, पोस्ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसॉर्डर और ज़्यादा बन जाता है युवाओं में बढ़ती हिंसक प्रवर्ती और मनोविकारों पर एक बार फिर से गंभीर विमर्ष किये जाने की ज़रूत है मनोविकार के लक्षन समझने की ज़रूत है यनि खेल सारा सोच का है, मानसिक्ता का है और ये मानसिक्ता ही है जो इंसान को जानवर बना रही है Special Desk, Total News